Hello students, Shiv success channel में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास सेवन की बुक English Reader का Lesson 11, जिसका नाम है Lohri। प्यारे बच्चों, Lohri का त्यौहार आपने सुना होगा और बहुत बच्चे इसको Lohri के नाम से जानते भी होंगे। कुछ बच्चे इसको संक्रांति के नाम से जानते हैं, कुछ बच्चे इसको बुड़की के नाम से जानते हैं। तो बुंदेलखंड एरिया में इसको बुड़की कहा जाता है और बाकी अन्य जगहों में इसे संक्रांति कहते हैं और बाकी जगह पर इसे Lohri के नाम से जाना जाता है। आप देख पा रहे हैं बच्चों, बॉक्स में जो क्वेश्चंस लिखे हैं, name the festivals you celebrate. आप उन त्योहारों के नाम लिखिए प्यारे बच्चों जो आप लोग मनाते हैं। जैसे कि हम लोग होली मनाते हैं, रक्षाबंधन मनाते हैं, भाई दूज मनाते हैं, दीपावली मनाते हैं, दशहरा मनाते हैं और क्रिसमस डे भी मनाते हैं, स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये सभी क्या होते हैं, हमारे त्योहार होते हैं। Which festival do you like the most? और आपको सबसे अधिक त्यौहार कौन सा पसंद होता है? तो कुछ बच्चे कहेंगे कि मुझे होली पसंद है, कुछ कहेंगे मुझे रक्षाबंधन पसंद है, कुछ बच्चे कहेंगे मुझे दीपावली पसंद है, कुछ बच्चे कहेंगे मुझे क्रिसमस डे पसंद है। तो इस तरीके से सभी बच्चों की अलग-अलग चॉइस होगी। How do you celebrated? तो आप अपने त्योहारों को कैसे मनाते हैं? जैसे मैं बात होली की करूं तो होली कैसे मनाते हैं प्यारे बच्चों? आप कलर्स से खेलते हैं, गुलाल से खेलते हैं, रंग से खेलते हैं, पिचकारी से, पिचकारी से रंग, अ, एक दूसरे पर फेंकते हैं। दूसरी चीज़, दिवाली कैसे मनाते हैं? तो कुछ बच्चे कहेंगे हम बम पटाखे फोड़ते हैं, हम फुलझड़ी जलाते हैं, हम दिया जलाते हैं, हम मिठाइयाँ खाते हैं, गणपति जी और श-, लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं। अगर हम कहें प्यारे बच्चों आप राखी का त्यौहार कैसे मनाते हैं, तो सभी बहनें अपने भाइयों के हाथ में राखी बांधती हैं और बहनों की तुलना में एक भाई भी अपने भाई को राखी बांध सकता है, एक बहन भी अपनी बहन को राखी बांधती है और जो जिसको राखी बांधता है वो उसकी रक्षा करने का हमेशा हमेशा के लिए वादा करता है। तो प्यारे बच्चों, इसी तरीके से एक Lohri का फेस्टिवल होता है। जैसे कि आप फेस्टिवल देख पा रहे हैं कि इस फेस्टिवल में बहुत सारी लकड़ियों को इकट्ठा किया गया है। तो सभी जगह Lohri को मनाने का अलग-अलग तरीका होता है। जैसे इस चित्र में जो दिखाया गया है तो उसमें आग को जलाकर सभी लोग इकट्ठे होकर, अ, Lohri का त्यौहार मनाते हैं। कुछ जगह पर जो तिली रहती है, तिली के लड्डू बनाए जाते हैं और भी, उम, ब-, ब-, वगैरह वगैरह आइटम बनाए जाते हैं, मिठाइयाँ बनाई जाती हैं, सेव बनाए जाते हैं, पपड़ी बनाई जाती है। इस तरीके से Lohri का, संक्रांति का त्यौहार मनाया जाता है। अब देखिए Lesson में क्या है। Down in the south the days are fine when January comes around, but up in the north and in the hills and so forth January's Lohri time. Down in the south, south मतलब दक्षिणी, दक्षिण। तो दक्षिण के, दक्षिण में द डेज आर फाइन, जो दि-, दिन होते हैं बहुत ही अच्छे होते हैं।
When January comes around, जब जनवरी का मौसम आता है, जब जनवरी का महीना आता है तो साउथ साउथ साइड अर्थात दक्षिण साइड के दिन बहुत अच्छे लगते हैं। But up in the north and in the hills and so forth January Lohri time. लेकिन उत्तर में, मतलब दक्षिण में तो क्या होता है, दिन अच्छे होते हैं, लेकिन उत्तर में जो हिल्स होते हैं, पर्वत होते हैं और भी बहुत दूर दूर तक, जब जनवरी का Lohri वाला टाइम आता है, we gather up all twigs and leaves. तो हम क्या गैदर करते हैं? गैदर मतलब इकट्ठा करना, ट्विक्स मतलब टहनियाँ, लीव्स मतलब पत्ते। तो हम सभी इकट्ठे होकर टहनियाँ इकट्ठी करते हैं और पत्ते इकट्ठे करते हैं। And wood of any sort, और किसी भी प्रकार की हम लकड़ी को इकट्ठा करते हैं। Soon we have a great big pile and in just a little while the flame will leap up high, leap right into the sky. Soon we have a great big pile, और धीरे धीरे हम देखते हैं सभी लोग लकड़ी इकट्ठी करके एक बहुत बड़ा ढेर तैयार कर लेते हैं। And in a just while, और कुछ ही क्षणों में तुरंत ही the flame will leap up high, जो लौ है उसके जलने की वो बहुत ऊंचाई तक जाती है। फ्लेम मतलब ज्वाला बहुत ऊंचाई तक जाएगी। Leap right into the sky, और ऐसा लगता है कि ये तो आकाश जितनी ऊंची जा रही है। तो प्यारे बच्चों, आपको इस पैराग्राफ का अर्थ समझ में आ गया कि सभी लोग एक लकड़ी, लकड़ियों को इकट्ठे करते एक बड़ा ढेर बना लेते हैं और फिर उसको जैसे ही जलाते हैं तो उसकी जो फ्लेम है या ज्वाला है वो बहुत ऊंचाई तक जाती है। प्यारे बच्चों, आप तस्वीर में देख पा रहे हैं किस तरीके से आप आग को जलता हुआ देख रहे हैं और सभी लोग एक दूसरे का हाथ पकड़े हैं। Nuts and sweetmeats make the ornaments. तो जो मेवे हैं और जो मिठाइयाँ हैं उनको थाली पर आभूषणों की तरह सजा लिया जाता है। Passing from hand to hand, और उन्हें एक दूसरे के हाथ में पास किया जाता है। I think everyone will agree with me, we have lonely customs in our hand, don't we. और वो कहते हैं मुझे लगता है शायद सभी लोग मेरी बात से सहमत भी होंगे। एग्री मतलब सहमत होंगे। We have lonely customs in our land, क्योंकि जो हमारी धरती है यहाँ पर बहुत ही सुंदर सुंदर प्रथाएं हैं, सुंदर सुंदर रीति रिवाज हैं। जैसे आप लोग भी जानते हैं, जैसे हम सभी का इंडिया में जन्म हुआ है तो इंडिया में कितने अच्छे अच्छे त्यौहार मनाए जाते हैं, कितनी अच्छी प्रथाएं हैं, कितनी अच्छी रीति रिवाज हैं, पूजा पाठ की जाती है, सभी के यहाँ मतलब हवन किया जाता है, पूजन किया जाता है अगर कोई भी त्यौहार होता है। तो इस तरीके से हम कहते हैं कि हमारे भारत में बहुत ही अच्छी प्रथाएँ हैं। Don't we? अच्छा आप भी बताइए, नहीं है क्या? But bonfires consume a lot of wood. Bonfires मतलब जब आग जलती है, लकड़ियों में आग लगा के, तो वो कह रहे हैं जब लकड़ियों में आग लगाई जाती है, consume a lot of wood, तो इसमें बहुत अधिक लकड़ी लगती है, वुड बहुत सारी लगती है।
For the environment this is not so good. और अगर इन्वायरमेंट मतलब पर्यावरण, और अगर पर्यावरण के लिए भी बात कही जाए तो this is not so good, तो ये बात ठीक नहीं है। The air gets polluted from all the smoke, और जो हवा है वो भी इस लकड़ी के जलने से जो धुआं निकलता है उससे दूषित हो जाती है। So it's a problem folk, तो इससे ये बड़ी समस्या बन जाती है। I don't want to give up Lohri yet there must be a better way. तो वो कह रहे हैं मैं ये नहीं कहता कि आप लोग Lohri ना मनाओ। I don't want to give up Lohri, मैं ये नहीं चाहता कि आप Lohri का त्यौहार मनाना ही छोड़ दो कि लकड़ी ज़्यादा लगती है, लेकिन वो कह रहे हैं त्यौहार तो मनाओ, yet there must be a better way, लेकिन एक ठीक तरीके से आप उस त्यौहार को मनाइए। To celebrate winter's passing now what you have to say, और वो कह रहा है मैं ये कह रहा हूँ कि किस तरीके से आपको Lohri मनाना है आप ये सोचिए। Let's burn your hatred instead of wood, तो जो हम लकड़ी जलाकर अभी Lohri का त्यौहार मना रहे हैं तो हमारे अंदर जो हेटर्ड नफरत भरी हुई है हमें लकड़ी की जगह उसको जलाना चाहिए। And send in up in flames for good, और हमें अपने मन में अच्छाई की लौ जगानी चाहिए, जलानी चाहिए। कहने का आशय ये है कि हम हर त्यौहार मनाते हैं और हर त्यौहार हमें एक सीख दे के जाता है। जैसे अभी हमने एक दशहरा का त्यौहार मनाया तो दशहरे के त्यौहार में सभी लोग अपने मोहल्लों में, कॉलोनियों में या फिर स्टेडियम में रावण जलाते हैं। तो रावण को जलाने का आशय क्या है? रावण को जलाने का अर्थ ये है कि आपके मन में जितनी भी हेटर्ड हैं, जितनी भी कमियां हैं, जितनी भी नाराज़गी है, जितने भी गिले शिकवे हैं, उनको जलाइए और अपने अंदर अच्छे गुणों का विकास करिए, अपने अंदर इंसानियत लाइए, मानवता लाइए और जितनी भी हेटर्ड हैं उनको अपने आप से दूर कर दीजिए। इसलिए हम ये Lohri का त्यौहार मनाते हैं। प्यारे बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और Subscribe करना ना भूलें ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो जल्दी जल्दी मिलते रहें। Thank you for watching Shiv Success videos.